यूपी के बरेली के एक सरकारी स्कूल से बेहत हैरान करने वाला मामला सामने आया दरसल सरकारी स्कूल में मेरे अल्ला वाली प्रात्ना कराई जा रही थी इसी को लेकर अब विवाद छड़ गया है दरसल बरीली जिले के फरीदपूर स्थित एक सरकारी स्कूल में मेरे अल्ला प्रात्ना कराई जाने का विडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हुआ इस मामले को बढ़ता देख विश्व हिंदू परिशद ने फौरन एक्शन में आकर स्कूल के प्रिंसिपल और शिक्षा मित्र के खिलाफ शिकायत तरज कराई साथ ही विश्व हिंदू परिशद के अध्यक्ष ने आरोप लगाया कि हिंदू बहुलता वाले शेत्र में मदर्से वाली प्रात्ना में धार्मिक भावनाय आहत की जा रही है शिगायत मिलने के बाद फॉरन अधिकारी हरकत में आये और प्रिंसिपल को सस्पेंड कर दिया गया वहीं इस मामले पर बेसिक शिक्षा विभाग के अधिकारियों का कहना है कि ये 26 सेकंड का वीडियो फरीदपुर के मोहला परा स्थित कमला नहरूपूरु माधमिक स्कूल का है वीडियो में दिख रहा है कि इसमें तीन दर्जन से ज्यादा बच्चे खड़े होकर प्राथना तोहरा रहे हैं ये वीडियो किसी उची बिल्डिंग से बनाया गया है जिसे शोशल मीडिया पर वाइरल कर दिया गया विश्वे हिंदू परिशत के नगर अध्यक्ष सोंपाल राथोड की शिकायत के बाद प्रधानाचारे और शिक्षा मित्र के खिलाब शिकायत दर्ज कर आई गई थी उससे पहले हम आपको सुनाते हैं कि शिक्षा विभाग का इस पूरे मसले पर आगे क्या कहना है वही अब इस मामले पर स्पी द्यहाद भी सामने आए स्पी द्यहाद राजकुमार अगरवाल ने कहा थाना फरीदपुर के महले में जो ये वीडियो वाइरल हुआ है उसमें निर्धारित प्रातना के अतरिक्त कम्यूनिटी विशेश प्रातना का वीडियो प्राप्त हुआ है और इस संदर्ब में सम्मेंदित धाराओं के हिसाब से F.I.R. दर्ज की गई है और जानकारी से ये भी पता चला है कि B.S. द्वारा प्रिंसिपल को निलंबित कर दिया गया है लेकिन बड़ी बात ये है कि किस तरीके से यूपी की सरकारी स्कूल में एक धर्म विशेश की प्रातना की जा रही थी ये बड़ा सवाल है निर्धारित प्रियर के अतरिक जो है एक कम्यूनिटी विशेश से सम्मंदित प्रियर का वीडियो प्राप्त हुआ है इस संदर में थाना फरीदपूर पर सिकायत प्राप्त होने पर अवियो की पंजी कराया गया है सम्मंदित प्रिभाग को भी इसकी सूचना दी गई है इस अंदर में जो जानकारी प्राप्त हुई है उस संबंदित प्रिंस्पल को पियसी के दोरा ने लम्मित भी किया गया है